Hello everyone and welcome to our channel PhysioSaurus. ये हमारा electrotherapy पे दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा thermal agents के बारे में। ओके, इस वीडियो में मैं थर्मल एजेंट के अलावा साथ ही साथ उसका जो मोड ऑफ heat transfer है उसके बारे में भी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मोडालिटीज़ का क्लासिफिकेशन क्या-क्या है। ओके, तो उसको हम लोगों ने बांटा था, बहुत सारे क्लासिफिकेशन में बांटा था। ओके, तो इसी को हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो जैसा कि पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि थर्मल एजेंट में हम लोग पढ़ेंगे हीट एजेंट्स और कोल्ड एजेंट के बारे में। ओके, तो एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं। अब देखिए, जो, जो टेम्परेचर होता है, क्योंकि थर्मल यहाँ पे टेम्परेचर से ही, अ, उसका रिलेशन है, तो जो हीट का जो ट्रांसफ़र होता है वो या तो एजेंट से पेशेंट के बॉडी में ट्रांसफ़र हो या फिर पेशेंट के बॉडी से एजेंट में ट्रांसफ़र होता है। जैसे कि कोल्ड एजेंट हो गया, जैसे कि अगर आप कहीं पे पेशेंट के बॉडी पे अगर आप आइस अगर लगा रहे हैं तो क्या होता है, आइस जो है वो अपना धीरे-धीरे वो आइस वाटर में कन्वर्ट होता चला जाता है, क्योंकि पेशेंट के स्किन से वो वार्मथ ट्रांसफ़र होता है आइस में, जो कि उसको धीरे-धीरे पिघलाता है। तो ये तो हुआ heat transferred from patient to agent. लेकिन अगर आप बात करें paraffin wax की या कोई मॉइस्ट हीट, अ, की, तो उसमें क्या हो रहा है कि हम लोगों का जो एक्सटर्नल थर्मल एजेंट है वहां से आपका हीट ट्रांसफ़र होता है पेशेंट के बॉडी में। ओके, और ये जो ट्रांसफ़र जो होता है ये कहाँ पे होता है, टिश्यू और फ्लूइड लेवल पे होता है। Okay, so the first point is heat transferred to और from patient body between tissues and fluids of the body. Okay, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि heat transfer का कौन-कौन सा मोड है। ओके, तो पांच इसमें हम लोग पढ़ेंगे। एक हो गया conduction, convection, conversion, radiation और evaporation. और इसी पांचों पे जो बेस्ड है आपका thermal agents, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। ज-, इसके पहले कि हम लोग मोड ऑफ heat transfer के बारे में पढ़ें, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं स्पेसिफिक हीट के बारे में, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है physiotherapy के पॉइंट ऑफ व्यू से। Okay, so specific heat is defined as amount of energy that is required to raise the temperature of a given weight of a material by 1 degree Celsius. Okay, now skin has higher specific heat than fat और bone and water has more specific heat than air. Okay, अब यहाँ पे physiotherapy में इसका क्या रेलेवेंस है, एक क्वेश्चन बनता है यहाँ पे। तो बेसिकली जिस भी सब्सटेंस का स्पेसिफिक हीट इतना ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा होगा, उतना ही ज़्यादा देर वो हीट एनर्जी को होल्ड करके रख सकता है। ओके, तो एक तो ये सबसे पहला चीज़ हुआ। So that is why more energy is required to increase the temperature of the material which has high specific heat. Okay, और वैसे मटेरियल को अगर आपको गर्म करना हो तो ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। साथ ही साथ पहला पॉइंट यही था कि that will be able to hold more energy than the material with low specific heat. Okay, इसी कारण से वाटर जो है, वाटर का अगर हम लोग Thermal एजेंट के बारे में बात करें तो fluidotherapy बोलेंगे उसको। Okay, so since water has high specific heat than the air, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, वाटर को हम लोग लो टेम्परेचर पे यानी कि आइस के फॉर्म में यूज करते हैं। ओके, चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं आपका जो modes of heat transfer है वो। ओके, तो सबसे पहला है conduction. अब conduction पे बेस्ड अगर हम Thermal agents के बारे में अगर हम लोग डिस्कस करें तो उसमें आता है हमारा हॉट पैक, आइस पैक और paraffin wax. ओके, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे conduction एक तरह का मेथड है जिसमें कि हीट एनर्जी का जो एक्सचेंज होता है ना वो कोलिजन के बाद होता है। ओके, और हीट एनर्जी आपका हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर में जाती है। ओके, और ये कोलिजन जो है ये तब तक होता रहता है जब तक स्पीड ऑफ मोलेक्यूलर मूवमेंट और टेम्परेचर दोनों तरफ बराबर ना हो जाए। ओके, जैसे कि वार्म जो भी सब्सटेंस है, मान लीजिए ये केस वन है बिफोर कोलिजन। ओके, डायग्राम को अगर आप गौर से देखें तो एक ऑब्जेक्ट यहाँ ए है, दूसरा ऑब्जेक्ट यहाँ बी है। ओके, ए वाला जो ऑब्जेक्ट है उसका टेम्परेचर है आपका 50 degree Celsius. Okay, so that will be warmer than the B. Okay, क्योंकि बी का जो टेम्परेचर है वो है 20 डिग्री सेल्सियस। ओके, तो बी जो है वो कोल्डर है इन कंपैरिजन अगर हम लोग देखें तो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, दोनों, अ, जो मॉलिक्यूल है इन दोनों के बीच में कोलिजन अभी नहीं है, दोनों दूर दूर है। ओके, अब वार्मर वाला का जो मॉलिक्यूल होगा उसका जो स्पीड होगा ना वो बहुत ज़्यादा होगा अंदर से। ओके, और कोल्डर वाला जो मॉलिक्यूल होगा इसका स्पीड बहुत स्लो होगा। ओके, अब क्या हुआ, दोनों मॉलिक्यूल आपस में टकराया। ठीक है, तो क्या हो रहा है यहाँ पे, आपका हीट एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है फ्रॉम 50 डिग्री सेल्सियस टू 20 डिग्री सेल्सियस, यानी कि ए ऑब्जेक्ट से बी ऑब्जेक्ट की तरफ हीट एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है। और चूंकि speed of the molecular movement in A object is more than the B, तो क्या होगा, ये जो हीट एनर्जी का जो ट्रांसफर है वो तब तक होता रहेगा जब तक स्पीड जो है 50 डिग्री सेल्सियस वाले का घट ना जाए और इसके इक्वल ना हो जाए। साथ ही साथ टेम्परेचर भी 50 डिग्री और 20 डिग्री, ये दोनों जो है, जो डिफरेंस है इन दोनों का इक्वल ना हो जाए। ओके, तो ड्यूरिंग कोलिजन क्या हो रहा है, transfer of heat energy from A to B until temperature equals. Okay, चलिए आफ्टर कोलिजन क्या हो रहा है, ए वाला का भी जो टेम्परेचर है वो भी 35 डिग्री सेल्सियस और बी वाला का टेम्परेचर वो भी 35 डिग्री सेल्सियस। तो आफ्टर कोलिजन टेम्परेचर भी इक्वल हो गया और साथ ही साथ स्पीड ऑफ द मॉलिक्यूल जो था वो भी इक्वल हो गया, ठीक है। चलिए अब जैसे कि मैंने पहला जो पॉइंट था उसी को हम लोगों ने रीड किया था कि या तो एजेंट से पेशेंट में ट्रांसफर होगा हीट एनर्जी या फिर पेशेंट से एजेंट में ट्रांसफर होगा, ठीक है। तो कौन कब होगा, अगर मान लीजिए हम अगर क्वेश्चन यहाँ पे अराइज होता है एक कि कौन से केस में हीट एनर्जी एजेंट से पेशेंट में ट्रांसफर हो रहा है, तो एक ही केस में अराइज होगा जब एजेंट का टेम्परेचर जो है वो हाई हो, ठीक है, जैसे कि paraffin wax, ओके। और दूसरा अगर हम लोग बात करें कि पेशेंट से एजेंट में अगर हीट जो है वो कब ट्रांसफर होगा, तो जब एजेंट जो है वो कोल्डर हो then in comparison to patient का skin, okay. So if the agent is colder than the patient skin, the heat energy will be transferred from the patient to agent, okay. For example ice pack, alright. And temperature of the superficial tissues in contact with the cooling agent will fall, okay. तो आइस पैक आप जब भी लगाते हैं तो जिस भी जगह पे आप लगाते हैं वहां का टेम्परेचर क्या होता है, धीरे-धीरे घटता चला जाता है। क्यों? क्योंकि पेशेंट का स्किन से जो टेम्परेचर था वो आइस पैक अपने और वो खींचता है, ओके, और वो धीरे-धीरे आइस जो है वो वाटर में कन्वर्ट होता चला जाता है और वो कूलिंग इफेक्ट देता है, alright. And the first case was if the agent has higher temperature such as paraffin wax than the patient skin, then the heat energy will be transferred from the agent to patient, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। Now heat can be transferred from one area of the body to another area by conduction, okay. For example, when one area of the body is heated up by an external thermal agent, अब यहाँ पे external thermal agent आप paraffin wax भी बोल सकते हैं या फिर आप आइस पैक भी बोल सकते हैं, आपकी इच्छा, ठीक है, कुछ भी अज्यूम कर लीजिए। Tissues in contact with the area will also be warmer, okay, that means rise of the temperature, alright. तो क्या हो रहा है, conduction का जो मेथड है उसके कारण जहां पे आप, अ, मान लीजिए paraffin wax आपने घुटनों पर लगाया तो घुटना तो आपका गर्म हो ही रहा है, लेकिन चूंकि conduction के द्वारा यहाँ पे हीट एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है तो घुटना के आसपास जितने भी सराउंडिंग वाले एरिया होंगे उसका भी टेम्परेचर राइज करने लगेगा, क्योंकि सारे एक दूसरे से कोलाइड करेंगे मॉलिक्यूल्स, ओके। चलिए स्पेशल नोट में मैंने कुछ बातें लिखी हैं वो भी पढ़ लिया जाए अब। तो heat transfer of conduction only occurs between materials of different temperature, okay. ये तो अभी हम लोगों ने जस्ट एग्जांपल में ही देखा था कि conduction तभी होगा, heat transfer by conduction तभी होगा जब दोनों मटेरियल का टेम्परेचर डिफरेंट हो और साथ ही साथ वो दोनों कांटेक्ट में हो। अगर कांटेक्ट नहीं होगा तब तो होगा ही नहीं conduction, okay.
And if any air is present between the thermal agent and patient, heat is conducted first from thermal agent to air and then from air to patient. Okay, अब क्या हो रहा है कि मान लीजिए thermal agents और पेशेंट के बीच में एयर का गैप है, तो उस केस में क्या होता है कि हीट सबसे पहले जो आपका निकल रहा है thermal agents से, वो पहले एयर को वार्म करेगा और फिर पेशेंट के स्किन को वार्म करेगा। इसीलिए आप देखेंगे जब इंफ्रारेड से अगर आप पेशेंट की बॉडी को हीट करते हैं, ओके, तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होने में। Okay, so that is the prime example. So this is why the infrared takes longer time to produce heating effect in the patient's body. Alright, अब यहाँ पे एक और टर्म आ गया, वो है आपका rate of heat transfer by conduction, यानी कि conduction से जो heat transfer हो रहा है वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है और वो एक मिनट में कितना ट्रांसफर हो रहा है। तो सबसे पहले वो डिपेंड करेगा एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पे, थर्मल कंडक्टिविटी पे, टेम्परेचर डिफरेंस पे और टिश्यू थिकनेस पे। Okay, so the rate of heat transfer by conduction is directly proportional to the area of contact, thermal conductivity and temperature difference, but inversely proportional to the tissue thickness. Okay, इसीलिए thermal agents को हम डीप टिश्यूज को हीट करने के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि टिश्यू का थिकनेस जैसे जैसे बढ़ता चला जाएगा वैसे ही heat transfer का रेट घटता चला जाएगा। ओके, और एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट जितना बड़ा होगा उतना ही ज़्यादा जल्दी जल्दी heat transfer होगा। साथ ही साथ थर्मल कंडक्टिविटी जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा heat transfer जल्दी जल्दी होगा। और टेम्परेचर डिफरेंस भी जितना मैक्सिमम होगा, जैसे कि मान लीजिए एक बॉडी है उसका 100 डिग्री सेल्सियस है, ओके, और दूसरा बॉडी है उसका 10 डिग्री सेल्सियस है, तो यहाँ पे डिफरेंस 90 का है। ओके, तो heat transfer जो है और जल्दी जल्दी होगा। लेकिन अगर हम एक और एग्जांपल ले लें, मान लेते हैं इसका एक का टेम्परेचर 100 है, दूसरा का टेम्परेचर 90 है, तो यहाँ पे rate of transfer of heat energy by conduction बहुत कम होगा। ओके, तो ये एक फॉर्मूला है, उसको याद रखना है और उसका रेलेवेंस भी अच्छे से समझना है। ओके, चलिए, heating and the cooling agents generally composed of materials with moderate thermal conductivity such as water to provide safe and effective rate of heat transfer. Okay, तो आप जितने भी हीटिंग और कूलिंग एजेंट देखेंगे उनको वैसे मटेरियल से बनाया जाता है जिनका थर्मल कंडक्टिविटी मॉडरेट हो, बहुत ज़्यादा भी नहीं हो, बहुत कम भी नहीं हो, जैसे कि पानी। ओके, ताकि जो आपका रेट ऑफ heat transfer है वो एक, अ, मिनिमल वैल्यू जो होता ही है उसको क्रॉस करे और वो सेफ भी हो और इफेक्टिव भी हो।
साथ ही साथ वैसे मटेरियल जिनका थर्मल कंडक्टिविटी बहुत कम होता है उसको इंसुलेटर की तरह इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि जब हम लोग हीट पैक का इस्तेमाल करते हैं तो हीट पैक में हम लोग क्या करते हैं, पानी को, पानी से हम लोग हीटिंग इफेक्ट जनरेट कर रहे हैं पेशेंट की बॉडी पे, और फिर उसको टॉवेल से हम लोग कवर अप कर देते हैं। अब टॉवेल का चूँकि थर्मल कंडक्टिविटी बहुत लो है तो इसीलिए टॉवेल को हम लोग एज एन इंसुलेटर काम में ला रहे हैं। Okay, so that is why towels और terry cloth are placed between the pack and the patient to limit the rate of heat transfer. ठीक है, और जनरली 6 से 8 लेयर टॉवलिंग लगाया जाता है ताकि बर्न से बचा जा सके। Okay, so I just read this line once again just to make this clear. Okay, so heating agents and the cooling agents are generally composed of materials with moderate thermal conductivity. Okay, क्योंकि अगर हाई अगर थर्मल कंडक्टिविटी किसी का होगा तो बर्न का चांसेस ज़्यादा हो जाएगा, और एकदम लो होगा फिर तो वो इंसुलेटर की तरह काम करेगा, फिर तो वो इफेक्ट ही नहीं जनरेट करेगा, हीटिंग इफेक्ट ही नहीं जनरेट करेगा। ठीक है, इसीलिए हम लोग वैसे मटेरियल का यूज करते हैं जिसका थर्मल कंडक्टिविटी मॉडरेट हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल वाटर, ताकि सेफ्टी का भी ख्याल रखा जा सके और रेट ऑफ heat transfer जो है, यानी कि heat transfer कितना तेजी से हो रहा है वो भी इफेक्टिव हो। ओके, और वैसे materials and materials with low thermal conductivity are used as insulator such as towel. Okay, now subcutaneous fat also acts as an insulator in our own body. Okay, अगला line, metals have high thermal conductivity. Okay, so that is why metals are removed from the area before applying thermal agent, okay, to prevent burn. अब क्या है, मेटल का थ-, जो थर्मल कंडक्टिविटी होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। ओके, कोई भी मेटल ले लें, एल्युमिनियम, कॉपर, सिल्वर, ओके, तो इसका ज़्यादा थर्मल कंडक्टिविटी होता है। अब मान लीजिए मुझे गर्दन में कहीं पे अगर लगाना है, और गर्दन में लेडीज़, अ, जो है वो जनरली ज्वेलरीज पहनी होती हैं, ओके, और वो ज्वेलरी पहनी हुई है और आपने वहाँ पे हीटिंग वाला मोडालिटीज़ यूज़ कर दिया, तो बॉडी के हीट होने से पहले ही आपका जो मेटल है वो हीट हो जाएगा, और अगर वो हीट होगा तो मेटल के कारण वहाँ पे बर्न होगा। ओके, तो चूँकि मेटल का थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होता है इसलिए मेटल को रिमूव कर दिया जाता है। ओके, चलिए आगे पढ़ते हैं हम लोग थोड़ा आइस के बारे में। अभी तक हम लोग का conduction ही चल रहा है, conduction फिनिश नहीं हुआ है। ओके, नाउ Ice causes more rapid cooling than the water because it has higher thermal conductivity. Okay, for example, कहीं पे अगर बर्न होता है, ठीक है, आप खुद भी ये normal daily to daily life में ये देखने वाली चीज़ें हैं कि जब भी कभी हाथ या पाँव कहीं जलता है तो हम लोग पानी से ज़्यादा आइस प्रीफर करते हैं। क्यों? क्योंकि आइस का जो थर्मल कंडक्टिविटी होता है वो ज़्यादा होता है। ओके, इसीलिए कूलिंग इफेक्ट को अगर प्रोड्यूस करना है तो हम लोग हमेशा आइस प्रेफर करेंगे, ना कि वाटर। ओके, क्योंकि वाटर जो है वो कूलिंग इफेक्ट कम देगा in comparison to ice. Okay, so ice causes more rapid cooling than the water because it has high thermal conductivity than water. Okay, so therefore ice is used rather than water to produce the cooling effect. Okay, now the next one, convection. Convection में कौन-कौन से modalities आएंगे? तो convection में आता है हमारा whirlpool, जिसको हम लोग कह देते हैं hubbard tank, okay, और fluidotherapy. तो ये सारे जो modalities हैं ये convection पे बेस्ड हैं। Convection में क्या हो रहा है, तो यहाँ पे डायरेक्ट कांटेक्ट तो होता है, लेकिन यहाँ पे एक सो, सोर्स जो होता है वो मूव करता रहता है हमेशा, ठीक है, और जो दूसरा जो है, दूसरा मॉलिक्यूल जो है, यानी कि पेशेंट आप बोल लीजिए, वो फिक्स्ड रहेगा अपनी जगह पे, वो स्टैटिक रहेगा। ओके, तो convection और conduction में क्या डिफरेंस है? तो conduction में क्या हो रहा था कि पेशेंट भी रुका हुआ था, thermal agents भी अपनी जगह पे रुका हुआ था, लेकिन convection में क्या हो रहा है, पेशेंट अपनी जगह पे है, पेशेंट का जो बॉडी पार्ट जहां पे ट्रीट करना है वो अपनी जगह पे है, लेकिन thermal agents का जो मॉलिक्यूल है या thermal agents है वो मूव कर रहा है, ठीक है, सर्कुलेट कर रहा है या मोशन में है, ठीक है। और conduction के कंपैरिजन में जो आपका रेट ऑफ heat transfer होता है वो ज्यादा होता है convection में। Okay, so this was the difference between the conduction and convection. Okay, so in conduction the patient is stationary and so is the thermal agent, and there is relatively low rate of heat transfer. But in convection the patient in is stationary while the thermal agent keeps on moving and there is faster rate of heat transfer. Okay, so there is a direct contact between the circulating medium and another material of different temperature. Another material में आपका पेशेंट का स्किन या पेशेंट का बॉडी पार्ट आ जाएगा। ओके, अगला लाइन पढ़ते हैं। ड्यूरिंग हीटिंग या cooling by convection thermal agent is in motion. Okay, so new parts of agent at initial temperature keeps coming in contact with the patient body part. Okay, so heat transfer by convection transfers more heat in the same period of time in comparison to the conduction. इसको समझते हैं हम लोग।
क्या हो रहा है कि पेशेंट का मान लेते हैं ये बॉडी है, okay, let's suppose this is the body of the patient, okay. अब चूंकि थर्मल एजेंट जो है वो हमेशा मूव कर रहा है, ठीक है, तो ये मान लेते हैं मॉलिक्यूल्स है, एक मॉलिक्यूल आया यहाँ पे टकराया, फिर वो मॉलिक्यूल इधर से निकल गया, ठीक है, फिर दूसरा मॉलिक्यूल आया, फिर इधर टकराया, फिर दूसरा मॉलिक्यूल इधर से निकल गया, फिर तीसरा मॉलिक्यूल आया, फिर इसने अपना heat transfer किया, फिर तीसरा मॉलिक्यूल इधर से निकल गया। So what's happening here is new molecules of the thermal agent is in motion, so the new part of the agent at initial temperature, same temperature पे ही सारे के सारे मॉलिक्यूल्स का टेम्परेचर सेम है, यानी कि ये सारे थर्मल एजेंट हैं, ओके, ये हो गया थर्मल एजेंट और इधर तरफ हो गया पेशेंट, ओके। अब थर्मल एजेंट के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उन सारे का टेम्परेचर फिक्स्ड है, मान लेते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, ये भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ओके, और ये भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो क्या हो रहा है कि हर बार एक नया मॉलिक्यूल या नया पार्ट ऑफ द एजेंट जिसका टेम्परेचर सेम है वो बार बार पेशेंट के कांटेक्ट में आ रहा है, ठीक है। तो इस कारण से heat transfer ज़्यादा होता है in convection in comparison to conduction, और टाइमिंग भी सेम ही हो रहा है, ठीक है। अगर सेम टाइम में लें conduction और convection में, मान लेते हैं एक घंटा आपने paraffin wax लगाया, ओके, paraffin wax लगाया, और एक घंटा आपने पेशेंट को whirlpool टैंक में यूज करने के लिए बोला, तो एक घंटे में आप पाएंगे कि जो पेशेंट whirlpool टैंक में अपना बॉडी को एक्सपोज किए हुए था उसमें हीटिंग इफेक्ट जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ है, okay. So this is the comparison. So immersion in the whirlpool will heat the body more rapidly, okay, than immersion in a ball of water of same temperature, and faster the water moves, more rapid the heat transfer will be. अब क्या हो रहा है कि दो एग्जाम्पल लेते हैं, एक है whirlpool टैंक है हमारा, उसके अंदर पेशेंट जो है वो लेटा हुआ है या बैठा हुआ है। दूसरा एक बड़ा सा बॉल है, उसमें अपना हाथ डाले हुए है, ठीक है। सो दो एग्जाम्पल है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि चूंकि अपना हाथ डाले हुए है और यहाँ पे कुछ भी मूव नहीं कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे हो रहा है conduction, और यहाँ पे पानी जो है वो बार बार मूव करते जा रहा है, ओके, कॉन्टिन्यूअसली वो मोशन में है पानी, तो यहाँ पे हो रहा है convection.
तो इन कंपैरिजन अगर आप देखेंगे, वाटर अगर आपका स्थिर है, वाटर मूव नहीं कर रहा है, तो उस केस में जो हीट का जो ट्रांसफर है, ओके, वो बहुत कम होगा। Alright, so immersion in whirlpool will heat the body more rapidly than immersion in bowl of water of same temperature. जबकि आप पाएंगे कि whirlpool का जो टेम्परेचर है और जो बॉल का टेम्परेचर था वो सेम था, लेकिन whirlpool में इमर्शन करने के बाद उसमें जो हीटिंग इफेक्ट था वो ज़्यादा था, उसका जो टेम्परेचर था वो ज़्यादा था, ठीक है। और जितना जल्दी जल्दी पानी मूव करेगा उतना ही ज़्यादा हीट का जो है वो ट्रांसफर भी होगा। ऑलराइट, अब अगर मैं बात करूं नेचुरल एग्जाम्पल के बारे में, तो ब्लड भी हमारे बॉडी में हीट को मेंटेन रखता है, टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। तो उसका भी जो मोड ऑफ heat transfer होता है through blood, that is via convection. क्योंकि convection इसलिए हो रहा है क्योंकि ब्लड जो है वो सर्कुलेट कर रहा है हमेशा, पूरे बॉडी में वो मूव कर रहा है, स्टैग्नेंट नहीं है, रुका हुआ नहीं है, वो बॉडी में मूव करते जा रहा है हर जगह पे, हर एक लिम्ब में, हर एक ऑर्गन में। ओके, तो इसी कारण से blood circulating in the body also transfer heat by convection to reduce the tissue temperature. Okay, अब क्या होगा, अगर आप thermal agents कहीं अगर आप यूज करते हैं, मान लीजिए आप हाथ में यूज कर रहे हैं या पाँव में यूज कर रहे हैं किसी भी तरह का thermal agents, तो अगर उसका एक एग्जाम्पल्स अगर हम लोग समझें, ठीक है, तो मान लीजिए ये आपका आर्टरी है या वेन है, ओके, और ठीक इसके ऊपर आपका मसल्स वगैरह है, ठीक है, और आपने मसल पे कोई thermal agents अप्लाई किया है, ठीक है, या कैपिलरी ही इसको समझ लीजिए आप, ठीक है, ब्लड वेसल्स है, ओके, तो यहां पे आपने thermal agents को अप्लाई किया है, तो लोकली क्या होगा, यहां पे, यहां पे जो कैपिलरीज हैं उनमें वेसोडाइलेशन होगा पहले, ओके, वेसोडाइलेशन के साथ साथ क्या होगा, सिर्फ इस एरिया का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा, ओके, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, ओके। अब यहां पे क्या हो रहा है, अब आप इसको समझिए, इसके पहले जहां पे आपने कोई thermal agents use नहीं किया है, ओके, वहां से तो कोल्डर ब्लड आ रहा है, कोल्डर ब्लड आ रहा है, और आगे चल करके वही ब्लड आपका thermal agents के कारण वो वार्म हो जा रहा है हल्का, ठीक है। वार्म जैसे ही होगा तो उसका मॉलिक्यूल और तेजी से रन करेगा, ऑलराइट, और तेजी से वो भागेगा, तो ब्लड का फ्लो और ज्यादा बढ़ेगा।
अब यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि जब ज़्यादा फ्लो होगा तो उसको जगह भी ज़्यादा चाहिए, उसी के कारण यहाँ पे वेजोडाइलेशन हो रहा है। अब आप फर्ज कीजिए कि आपने Thermal agent कहीं पे लगाया और उसके रिस्पॉन्स में वेजोडाइलेशन हुआ ही नहीं, ओके, तो क्या होगा, वहाँ पे जो बर्न का जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। इसीलिए पेशेंट, वैसे पेशेंट जिनमें थर्मल सेंसेशन जो होता है, सॉरी सर्कुलेटरी जो इम्पेयरमेंट है, उस केस में हम लोग Thermal agent का यूज़ नहीं करते हैं, ओके। तो ठीक यही सेम चीज़ मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि when you use any thermal agent on the specific part of that body, okay, so on that local part the blood circulation will move the heated blood out of that area and colder blood will move into that area, okay, ताकि जो टिश्यू टेम्परेचर है वो मेंटेन रह सके, वो नॉर्मल रह सके, ओके, टू मेंटेन और to return the local tissue temperature to normal level. और ये हो रहा है वेजोडाइलेशन के कारण। And if vasodilation does not occur then it will increase the risk of the burning, okay. So vasodilation which occurs in response to the heat protects the tissue by reducing the risk of burning, okay, and risk of thermal injury is increased when the circulation of the patient is impaired. Same thing जो मैंने अभी जस्ट बोली है, ओके। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आ रहा हो। नेक्स्ट है हमारा conversion. Conversion को हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में डील करेंगे क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस वीडियो बहुत लंबा चला जाए, ओके। तो ये हमारा पार्ट वन वीडियो था। पार्ट टू में हम लोग डील करेंगे conversion, और फिर हम लोग बात करेंगे radiation, और फिर हम लोग बात करेंगे evaporation. तीनों के बारे में बिल्कुल डिटेल में जानेंगे, ओके। तो चलिए, thank you so much for watching this video. I hope कि इस वीडियो से आपको।